15 अगस्त स्वतन्पता दिवस के बौके पर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी लाल किले पर जंडा रोहन करेंगे ऐसे में तैयारिया लाल किले की क्या है उसकी तस्वीरे आपको दिखाएंगे इस वक्त हम लाल किले के पास मौजूद है सबसे पहले आपको तस्वीरे दिखाएंगे कि यहाँ पर सास सजावट का काम किया जा रहा है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी यहीं से जंडा रोहन करेंगे इसके साथ ही कुरसियां लगाई गई है जो भी वी वी आईपी यहाँ पर पहुचेंगे वो इस कुरसी पर बैठेंगे इसके साथ ही अगर हम सुरक्षा की बात करते हैं तो दस हजार से जादा जवानों की तैनाती लाल किले के पास की गई है इसके साथ ही प्रियाटकों के लिए लाल किले को बंद कर दिया गया आप देखेंगे यहाँ पर लिखा गया है कि लाल किला प्रेटकों के लिए 15 अगस्त तक बंद है इसके साथ ही आप देखेंगे कि जवानों की तैनाती यहाँ पर की गई है तस्वीरों में आप देख पा रहे हुए और 10,000 से जवानों की तैनाती पूरे लाल किले के आसपास की गई है आप तस्वीरों में सीधे तोर पर देख पा रहे हुए कि बैरिकेटिंग किया गया है यहां से बैरिकेटिंग की शुरुआत हुई है पूरे इलाके में यहां पर बैरिकेटिंग लाल किले क्या आसवास किया गया दूसी तरफ की तस्वीरे आपको सिसी टीवी की दिखाते हैं एक हजार से जादा सिसी टीवी पूरे लाल किले पर जो है वो लगाई गई है जिससे निगरानी हर किसी पर रखी जाए आप सिसी टीवी की तस्वीरे देख पा रहे होंगे दूसी तरफ सिसी टीवी लगाई जो भी वहन यहां से गुजर रही है उसकी सीधी तौर पर जो है नजर उस पर रखी जा रही है और चेकिंग बढ़ा दिया गया है सिर्फ लाल किले कि आसपास ही नहीं दिली से सटेवे बॉडरों पर भी चेकिंग की जा रही है हर वहन पर नजर पुलिस की तरफ से रखी हो इसको लेकर पूरी तरह से तैयारी की गई है दूसी तरफ की तस्वीर आप देखेंगे दूसी तरफ भी दिल्ली पुलिस की तरफ से बैरिकेटिंग कर दिया गया और यहां पर जो है पुलिस के कर्मी आपको नज़र आएंगे हर वक्त आपको पुलिस के कर्मी यहाँ पर मुस्तैद है और सुरक्षा के लिहास से 10,000 से जादा पुलिस कर्मियों की तैनाती पूरे लाल किले पर की गई है कैमर पसर नुईत के साथ स्वाती पाटक भारत समचार दिल्ली